Hello everyone and I welcome you all to my channel Exploring Delhi with Aadya. So आप लोगों की हाई डिमांड थी कि आद्या दिवाली आ रही है, त्यौहार हैं, शादियों का सीज़न है, आप Chandni Chowk CLOTH MARKET जाके वहाँ पर दिखाइए कि क्या कुछ नया होम डेकोर में आया हुआ है। वाकई इस वीडियो को अगर आप एंड तक देखोगे आपका दिल खुश हो जाएगा। विंटर्स की पूरी तैयारी मार्केट में हो रखी है। यहाँ पर आपको ब्लैंकेट्स, कंफर्टर्स, रजाइयाँ, क्विल्ट हर क्वालिटी में, हर साइज़ में मिल जाएगी, हर प्राइस में मिल जाएगी। सबके बजट को सूट करने वाला है ये Chandni Chowk CLOTH MARKET, या इसे Chandni Chowk Ganesh Bazar के नाम से भी जाना जाता है। देखिए, जब तक दिवाली है यहाँ पर मार्केट सेवन डेज़ ओपन है, यानी कि आप संडे को भी यहाँ पर आके शॉपिंग कर सकते हो। आज के ब्लॉग में मैंने लगभग सभी शॉपकीपर्स का कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया है। कुछ शॉपकीपर्स ऑनलाइन भी फैसिलिटी आपको देते हैं, तो वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा। चलिए आज का वीडियो देखना शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप दिल्ली की बेस्ट मार्केट्स और बेस्ट बजट शॉप्स के बिल्कुल लेटेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरा यानी आद्या का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। तो इस सीज़न में शादियों के लिए और त्योहारों के लिए मैंने अलग से बहुत सारे वीडियोस बनाए हुए हैं जिसमें मैंने फुल डिटेल्स आपके साथ शेयर की हैं और बहुत सारी शॉपकीपर्स हैं जो कि ऑनलाइन भी प्रोवाइड करते हैं। तो इन वीडियोस को आप ज़रूर मेरी लिस्ट में चेकआउट कर सकते हो। शादी से रिलेटेड एक ऑलरेडी अलग से प्लेलिस्ट भी बनी हुई है। देखिए, जब आप फतेहपुरी की तरफ से आते हैं तो आपको रास्ते में फतेहपुरी मस्जिद क्रॉस करने के बाद में खारी बावली मिलेगा। खारी बावली से भी आप आगे जाइए तो सेंट स्टीफन चर्च मिलेगा। जैसे ही सेंट स्टीफन चर्च की बिल्डिंग आ जाए, बस आपको एक मिनट भी वॉक नहीं करना और आपको इस तरीके से cloth market Ganesh Bazaar gate number one का गेट मिल जाएगा। गणेश बाज़ार के साथ में ही आगे लक्ष्मी बाज़ार भी है, वो डिफरेंट है। गणेश बाज़ार में ही आपको सारा का सारा होम डेकोर से रिलेटेड आइटम मिलेगा। यहाँ पे सबसे पहली जो दुकान मैं दिखा रही हूँ, माता के और पूजा पाठ से रिलेटेड नवरात्रों का यहाँ पे सब आइटम था, लेकिन वो सब होलसेल में था। यहाँ पे बहुत सारी शॉप्स हैं, हर कोई यहाँ पर रिटेल में नहीं देता, लेकिन सभी लोग होलसेलर हैं, ठीक है। कुछ कुछ हैं जो कि रिटेल में भी आपको दे देते हैं। और जिस तरीके का सीज़न चल रहा है, मुझे नहीं लगता आप एक चादर लेने के लिए मार्केट में जाओगे, है ना। कोई गिफ्टिंग के पर्पज़ से या पर्सनल यूज़ के लिए भी लेता है तो तीन चार पीसेस नाना करते ले ही लेता है। सबसे पहली जो मैं भैया जी की शॉप आपको दिखा रही हूँ, इनके पास ना मुझे हमेशा ही नए नए प्रिंट्स और डिज़ाइंस देखने को मिलते हैं। लाइक आप अगर बॉम्बे डाइंग की बेडशीट्स देखो तो उनके जो प्रिंट्स होंगे वो भैया के पास मिलेंगे, लेकिन अलग डिज़ाइंस में। और प्राइस रेंज की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो बेडशीट्स मैं आपको दिखा रही हूँ, इनकी स्टार्टिंग थ्री ट्वेंटी रुपीज़ से हो जाती है। यहाँ पे किंग साइज़ भैया ने बोला नहीं होता, क्वीन ही साइज़ आपको मिलेगा। कंफर्टर्स की जो स्टार्टिंग है वो फोर फोर्टी फाइव रुपीज़ से हो जाती है। एज I said, यहाँ पे सभी लोग होलसेलर हैं, लेकिन कुछ कुछ लोग हैं जो कि रिटेल में डील करते हैं। तो प्रिंट्स डिज़ाइन बहुत सुंदर है। इस मार्केट में आप सेवन डेज़ जा सकते हो, दिवाली तक, दिवाली तक संडे को भी ये मार्केट ओपन है। बहुत ही प्यारा सा भैया ने मुझे यहाँ पर एक कंफर्टर दिखाया था। सो प्राइस मैंने कोट कर दिया है। नीचे इस तरीके से आपको मिल जाएंगे। आप जो भी लेना ओपन करके उसका साइज़, विथ, लेंथ जो आपको चेक करना है कि उसमें कितने पीसेज आ रहे हैं वो सब आप ले सकते हो। और यहाँ पे एक नॉमिनल रेंज का मैंने ब्राइडल सेट देखा है, गिफ्टिंग के लिए बहुत अच्छा है, सो ये भी आपको मिल जाएगा। इसमें भी मैरून कलर, रेड कलर ऐसे सारे शेड मिलते हैं। अगर आपको हैवी वाला चाहिए तो वो भी आगे वीडियो में मैं दिखाने वाली हूँ, बस आप बने रहिए, सब कुछ दिखाऊंगी, पर्दे, कुशन कवर्स और बेडशीट्स हर रेंज में, हर प्राइस में, हर क्वालिटी में दिखाऊंगी। तो इनकी शॉप का कार्ड मैंने आपको दिखा दिया है ऑलरेडी। यहाँ पे मैं कोई भी शॉप पर्सनली आपको रेकमेंड नहीं कर रही हूँ कि यहाँ जाओ और यहीं से शॉपिंग करो। मैं इस मार्केट का आपको एक ट्रेलर दे रही हूँ। यहाँ से आप थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो पटरी पर थोड़ा सा ऐसा ओपन में आपको कई शॉप्स लगी मिल जाएंगी। यहाँ पे भैया के पास बहुत ही सुंदर सा शिमर फैब्रिक में कुशन कवर है, देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है ब्रॉन्ज कलर में। और दूसरा जो आपने देखा ये है मोरपंखी स्टाइलिंग में। तो इनके पास जो रेंज स्टार्ट होती है वो लगभग साढ़े तीन सौ, ढाई सौ रुपये के पाँच कुशन कवर से हो जाती है। और डिपेंड करता है फैब्रिक क्या है, डिज़ाइन क्या है। नीचे जो आप ये सारे डिज़ाइंस देख रहे हैं सोलह बाई सोलह के साइज़ में था, यहाँ पे चौबीस बाई चौबीस भी मिल जाता है। सो फाइव पीसेस का सेट है ये कुशन कवर्स का। इस पूरे ढेर में हर रेंज के कुशन कवर हैं और डिज़ाइनिंग सबकी बहुत अच्छी है। देखिए, अगर आपको अपने पर्सनल यूज़ के लिए थोड़ा मोड़ा ओके ओके शॉपिंग करनी है तो अपने आसपास के किसी भी सोम बाज़ार, बुध बाज़ार से कर लो। लेकिन अगर आपको कुछ हटके डिज़ाइन चाहिए, कुछ हैंडवर्क के साथ में चाहिए या फ्रिल्स वाला पैटर्न चाहिए, you know सब कुछ जो आप ऑनलाइन देखते हो बहुत महंगा मिलता है, कुछ हटके चाहिए तो इस मार्केट में आप डेफिनेटली विजिट कर सकते हो। सो इनके पास में भी सामने जो आप बेडशीट्स के सेट्स देख रहे हो, इसकी स्टार्टिंग टू फिफ्टी रुपीज़ से हो जाती है। और इनकी शॉप जो है ना वो अंदर कहीं जाकर है अलग से, वहाँ पे आपको मेंस वेयर कलेक्शन भी देखने को मिल जाता है। ऊपर आप देखेंगे तो वेस्ट कोट वगैरह ऐसा सब रखा हुआ था। तो मन नाम से भैया की शॉप रहने वाली है और इनके बिल्कुल सामने ही ये देखिए गली जा रही है, बिल्कुल आप मार्केट में एंटर करोगे राइट साइड में इनका स्टॉल मिल जाएगा। और इनके जस्ट ऑपोजिट में एक और बहुत ही ब्यूटीफुल सा स्टॉल है। यहाँ पर भी आपको एक से बढ़कर एक डिज़ाइनर कुशन कवर्स, फ़र वाले और हर पैटर्न में मिल जाएंगे, वेलवेट में, प्रिंटेड वर्क वाले, प्रॉपर बीड्स वर्क वाले, वो सब मिलेंगे। बस एक प्रॉब्लम ये है, वैसे तो मैं हर बार इनके पास जाती थी, भैया एक एक के प्राइस बताते थे, पर अभी भैया ने मुझे बताया, ये इनका कार्ड है, इन्होंने मुझे बताया कि मैम जस्ट अभी हमने ये सारा डिस्प्ले किया है और हमें खुद भी अभी प्राइजेस नहीं पता, अगर आपको प्राइजेस पूछने हैं तो आप ऊपर फर्स्ट फ्लोर पर चले जाओ। तो जो कस्टमर्स भी आ रहे थे भैया <laughs> उनको भी यही बात कर रहे थे। मैंने कहा बेटा, मतलब बच्चे ही थे, मैंने कहा बच्चे सीज़न का टाइम है, आपको प्राइजेस तो वो याद करने पड़ेंगे फटाफट, चाहे कहीं लिख लो। जैसे ये आप देख रहे हो हैंडवर्क का लग रहा है पूरा बहुत प्यारा सा हैवी है और इसमें कलर डिज़ाइंस बहुत मिलेंगे। ज़्यादातर जो मैं आगे आपको दिखा रही हूँ ना, ये सोलह बाई सोलह का साइज़ था, इसमें आपको <clears throat> बारह बाई बारह, चौबीस बाई चौबीस सारे साइज़ मिल जाएंगे। ये बस शॉप का आउटर एक डिस्प्ले है, इनकी आप शॉप पर जाना चाहते हो तो फर्स्ट फ्लोर पर आपको मिल जाएगी। तो इन बच्चों को प्राइस पता ही नहीं थे एक एक के, तो मैं क्या ही आपको बताऊं, पर कलेक्शन अच्छा है। स्टार्टिंग जो यहाँ पे सोफ़ा कवर किया है एटी रुपीज़ पर पीस से स्टार्ट हो जाता है। ओके, तो चलो बच्चे हैं कोई बात नहीं, इनको माफ़ी है।
अब जो मैं आपको शॉप दिखाने जा रही हूँ ये है उनका विजिटिंग कार्ड। इस पूरे मार्केट में आप संडे को भी विजिट कर सकते हो जब तक दिवाली है। ओके, सीज़न चल रहा है इसलिए सेवन डेज़ आपको सारी मार्केट जो है ओपन मिलेंगी। खारी बावली भी और आपका Chandni Chowk में ज़्यादातर भीड़ भी जो हो रही है वो संडे के दिन ही हो रही है। तो भैया जी की शॉप पर पहले मैं आपको इनके सामने वाली दुकान दिखा देती हूँ जो कि अभी भैया ने रेंट पे दी हुई है। यहाँ पे ना आपको कंफर्टर्स मिल जाएंगे हर रेंज के, हर साइज़ के। जैसे कि मैंने आपको दिखाया, ये बेटर हैवी क्वालिटी वाला कंफर्टर है और इससे कम वाला आपको चाहिए तो क्विल्टेड वाला सामने लगा हुआ है। ये सिर्फ साढ़े चार सौ रुपये का है और इसमें कलर डिज़ाइन बहुत ही सारे हैं। यहाँ पर जो भैया खरीद रहे थे ओपन करके चेक करके देख रहे थे, वो बहुत अच्छी बात है। और ऊपर जितनी भी बेडशीट्स आप देख रहे हैं, ये रेंज मैंने आपको बता दी है। सो भैया की शॉप के बिल्कुल सामने ऐसे आपको शॉप मिल जाएगी। और अब मैं आपको श्री नारायण हैंडलूम वाले भैया की ही शॉप दिखा रही हूँ। तो यहाँ मैं स्टार्टिंग कर रही हूँ बहुत ही अच्छे अच्छे डिज़ाइनर सोफ़ा कवर्स के साथ में। ऐसे ऐसे सोफ़ा कवर्स हैं कि मुंह में पानी आ जाएगा, बिल्कुल जैसे आप किसी सीरियल में देखते हो, फिल्म्स में देखते हो ना, उस तरीके के मिलेंगे। डार्क शेड, लाइट शेड सब कुछ है। रेंज भी अगर मैं बात करूँ तो साढ़े तीन सौ रुपये का जो है रेट यहाँ पर स्टार्ट हो जाता है दस पीस का, ठीक है। मतलब कि फाइव सीटर जो सोफ़ा होता है आपका, ऊपर नीचे ऊपर नीचे बिछाओगे तो टोटल दस टुकड़े हो गए ना सोफ़े कवर के, तो साढ़े तीन सौ रुपये में दस टुकड़े आपको वो मिल जाएंगे। ये स्टार्टिंग प्राइस है। और बाकी यहाँ पर जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये थोड़ा सा त्योहारों के हिसाब से कलेक्शन दिखा रही हूँ। इसमें अभी आपको सस्ते महंगे हर तरीके की रेंज दिखाऊंगी, जो आपका बजट है उस हिसाब से आप ले सकते हो। वैसे ही भैया ऑनलाइन भी देते हैं, पर मुझे पता है इनकी शॉप पर फ़िलहाल जितना रश हो रखा है उनके किसी भी वर्कर के पास में टाइम नहीं है कि वो ऑनलाइन डील कर सके। सो बेस्ट रहेगा आप शॉप पर विजिट करो। और यहाँ पर भी मेरे बहुत ही सारे व्यूअर्स मिले थे, अभी आपको उनसे भी मिलवाऊंगी। ये देखिए, ये सब आप जो देख रहे हैं क्विल्टेड वाले रहेंगे, डार्क शेड लाइट शेड सारे हैं। तो अगर वो आपको ऑनलाइन या व्हाट्सएप पे रिप्लाई ना दे पाएँ सो प्लीज़ आप ये मत समझना कि वो बड़े रूड है या आ, क्या कहते हैं एटीट्यूड वाले हैं। अभी सीज़न चल रहा है तो मार्केट में भी काफ़ी रश रहता है, शॉप पे भी रहता है। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मार्केट में पहुंच के भैया की शॉप से ख़रीदारी करें। सो ये देखिए पूरा एम्ब्रॉयडरी वाला हैवी डिज़ाइनर सा पीस है। अभी इसका रामा ग्रीन देखना, बाय गॉड मतलब मुंह में पानी आ जाएगा यार। हम वैसे जो खुद कपड़े पहनते हैं वो भी सुंदर होते ही हैं, बट घर को सजाने में जो मज़ा आता है ना वो अलग ही लेवल का होता है। तो एक एम्ब्रॉयडरी वाला डिज़ाइन मैंने आपको अलग दिखाया और ये अलग है। इसमें देखिए फोर साइड फ्रिल भी है और ये क्विल्टेड भी है। तो जैसी जैसी क्वालिटी हैवी होती जाएगी, मटेरियल हैवी होता जाएगा, वैसे वैसे उसके प्राइस रहेंगे उसी के अकॉर्डिंग। तो जो भी मेरे व्यूअर्स भैया जी की शॉप पे शॉपिंग करके आए थे, अपना जेन्युइन फीडबैक भी ज़रूर शेयर करना। और जब ऑफ सीज़न था उस टाइम पे अगर आप में से किसी ने इनसे ऑनलाइन परचेज़ किया हो तो उसका भी जेन्युइन फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये देखिए इस तरीके का तो मैंने रियली फर्स्ट टाइम देखा है, कितना सुंदर लग रहा है ये। अभी आगे ना इसके मैं आपको कलर्स भी दिखाऊंगी, ध्यान रखना। तो अगर आपको इनमें से कुछ पसंद आता है उसका स्क्रीनशॉट लेके भी आप शॉप पे जा सकते हो कि भैया ये आपके वीडियो में देखा था इस इस प्राइस में, सो ये वाला कलेक्शन आप दिखाइए। बाकी तीन सौ पैंसठ दिन आपको यहाँ पे बिल्कुल लेटेस्ट कलेक्शन देखने को मिलेगा। अभी समर्स का सीज़न नहीं है, इसलिए मैंने आपको नेट फैब्रिक वाले नहीं दिखाए, नहीं तो आपको नेट के भी जो कम रेंज के होते हैं वो सब आपको इनकी शॉप पर मिल जाएंगे। सो ये देखिए, अभी जो मैंने आपको दिखाया ये उसके कलर्स रहेंगे, डार्क लाइट सारा चार्ट है। इनकी शॉप आप कहीं पे भी मतलब Ganesh Bazar में आगे तक कितनी भी शॉपिंग कर लो, कहीं ना कहीं इनकी जो भी शॉप्स है ना उनमें आप कहीं ना कहीं ख़रीदारी कर ही लोगे। भैया की इतनी शॉप्स हैं अंदर अंदर काफ़ी। सो इस एक गली में ही एंटर करते ही सबसे पहले यहाँ पर आपको भैया की शॉप मिलेगी। अब मैं आपको यहाँ पे डाइनिंग के लिए जो चेयर्स होती हैं उसके कवर्स दिखा रही हूँ। नीचे आप देख सकते हो फ्रिल भी है और एम्बोजिंग बोलते हैं इसमें, जो ये डिज़ाइन बना हुआ है ना, ये सेल्फ एम्बोजिंग बोलते हैं। तो ये सेट ऑफ सिक्स है, इसमें टेबल का कवर नहीं है, सिर्फ चेयर का है, तो ये मिल जाएगा। नेक्स्ट फाइव सीटर सोफ़ा के लिए ये फिटेड कवर रहने वाले हैं। इससे पहले भी जो चेयर के मैंने आपको दिखाए वो सब फिटेड थे। सो इसका भी प्राइस मैंने कोट कर दिया है। ये सब कलर्स इसमें मिल जाएंगे। ये कुछ कुछ डिज़ाइंस हैं जो हम आपको दिखा पा रहे हैं। आप शॉप पर पहुंचेगा आपको काफ़ी सारा कलेक्शन देखने को मिलेगा और प्राइस रेंज हर तरीके की है, फैब्रिक पर डिपेंड करता है। अब आप जो देख रहे हैं ये डाइनिंग टेबल के लिए स्पेशली, जिसमें कि आपको टेबल का भी कवर मिलेगा। बट अगर आप गौर करें तो इसका जो चेयर का फैब्रिक है उसमें नीचे फ्रिल नहीं है, है ना, बट देखने में कैसा लग रहा है, बिल्कुल मार्बल जैसा। नेक्स्ट यहाँ पे आपको मैं दिखा रही हूँ, ये थ्री सीटर सोफ़ा का है। तो इसकी स्टार्टिंग प्राइस जो है वो मैंने यहाँ पे कोट की हुई है। इसमें आपको टू सीटर सोफ़ा के लिए भी मिलेगा, थ्री सीटर सोफ़ा के लिए भी मिलेगा, अगर आपको सिंगल सिंगल लेने हैं तो। नेक्स्ट आपको एक बहुत ही डिज़ाइनर सा कवर दिखा रही हूँ मैं सोफ़े के लिए। इसकी खास बात ये है कि ये फिसलेगा नहीं। पीछे आप ये डॉट्स जो देख रहे हैं ना, जब आप सोफ़े पे डालेंगे तो ये उससे चिपक जाएंगे। कई बार बच्चे बैठते हैं, कूदते हैं तो इधर उधर हो जाता है ना सोफ़ा कवर, तो आपको बार बार इसमें सेटिंग नहीं करनी पड़ेगी।
छोटू क्यूटू सी बारबी जैसी प्यारी सी एंजल्स की सब्सक्राइबर है यहाँ पे। आपका नाम क्या है बेबी? वंशिका। वंशिका। एंड आप फोर्थ में हो फिफ्थ में हो? फिफ्थ में हो। I guess right.
अच्छा, आप हेलो।
I guess right. Bye करो। हेलो। सब दिवाली शॉपिंग कर रहे हैं यहाँ पे हैं। चलो ठीक है वंशिका, जब भी ब्लॉग आएगा आपको दिख जाएगा।
मैं इनकी शॉप की वो कर सकती हूँ कि इनके रेट्स मेरे को बहुत सही लगे हैं भैया के।
अच्छा अच्छा। Okay, thank you, thank you ma'am. और मैम ने देखो इतनी सारी शॉपिंग की भी ऑलरेडी। <laughs> मैं पूछने वाली थी कि आप कैसे जा रहे हो, मतलब ध्यान रखना।
आप आद्या?
हाँ जी मैम, I am Aadya.
ओ, इतनी वीडियोस देखते हैं पहाड़गंज से।
अच्छा, आप कहाँ से आए हो? पहाड़गंज से। Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you ma'am, thank you, thank you.
हाँ, सर, सदर की आपने कितनी वीडियोस बनाई हुई हैं? बहुत वीडियोस देखते हैं हम आपकी।
ये देखो दो दो बैग्स मैम के, पूरे सांता क्लॉज लग रहे हैं। <laughs> बहुत बढ़िया।
सो, जब मैं यहाँ पर गई थी मेरे मुझे तीन से चार सब्सक्राइबर मिले थे जो कि अपने अपने किसी रिलेटिव के साथ में यहाँ पे आके शॉपिंग कर रहे थे भैया की शॉप पे specially. So thank you so much, आप लोग इतना प्यार देते हो। हो सके तो अपना जेन्युइन फीडबैक भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब यहाँ पे ना मैं आपको कुछ डार्क कलर में दिखा रही हूँ, थोड़े कम रेंज के। ये पूरा टेन पीस का सेट रहेगा आपका, प्राइस मैंने कोट कर दिया है। मैं आपको फिर रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि भैया की शॉप पर जाने से पहले आपको इनमें जो भी आइटम पसंद आते हैं उसका स्क्रीनशॉट लेते रहो। तो ये पूरा श्री नारायण का ही कलेक्शन चल रहा है अभी भी। ये देखिए स्वेड लेदर में बहुत ही प्यारा सा आपका सोफ़ा कवर रहेगा। इसमें रॉयल ब्लू भी है, मैरून कलर भी मिल जाएगा आपको और ब्राउन शेड मिल जाएगा, लाइट डार्क सब मिलेगा। ये भी आपका ऐसा शनील जैसा फैब्रिक में रहता है, सिंगल पीस है इसका डिजिटल प्रिंट में सिर्फ नाइन्टी फाइव रुपीज़ का। तो I said जिसका जैसा बजट है उसके अकॉर्डिंग भैया के पास कलेक्शन रहती है। और ये भी बहुत ही प्यारा लग रहा था, बिल्कुल विंटेज लुक का, सिंगल पीस का प्राइस है ये जो मैं आपको बता रही हूँ। तो एक फाइव सीटर सोफ़ा सेट में आपको पता है दस पीस आपको ऊपर नीचे ऊपर नीचे बिछाने होंगे टोटल, तो टेन के हिसाब से आप लगा सकते हो हिसाब। इसके कलर्स मैं आपको दिखा रही हूँ, ये ग्रे शेड हो गया और ये देखिए इसका इंग्लिश ब्लू या नहीं सॉरी रामा ग्रीन कलर था ये, ये रामा ग्रीन कलर है। तो ऐसे प्यारे प्यारे कलर्स आपको भैया की शॉप पर बहुत सारे मिलेंगे। अंदर भी भैया की शॉप है पर वहाँ पे ऑलरेडी बहुत रश था कुशन कवर्स वगैरह के लिए, सो वो मैं कवर नहीं कर पाई हूँ। अब बस आप पहुँचना फिर आप बताना आपकी शॉपिंग कैसे रही। तो अब यहाँ से आ, सीधे जाके ना लेफ़्ट में आपको मुड़ना होगा, वो भैया के किसी वर्कर के साथ ही आप चले जाना। आगे भी भैया की शॉप ही मैं आपको दिखा रही हूँ, श्री नारायण वालों की। तो श्री नारायण वालों के पास ही अब मैं मैट्स वाले सेक्शन में आ गई हूँ, थोड़ा सा आगे जाके शॉप में आपको मिलेगा। मैट का कलेक्शन भी भैया का बहुत अच्छा है, प्राइजेस के अकॉर्डिंग भी। और ये मैं कोई पेड प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, मैं बस आपको इतना बता रही हूँ कि उनका कलेक्शन और प्राइस दोनों ही मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं। और कलेक्शन हर चीज़ की है, मतलब एक कहते हैं ना वन स्टॉप डेस्टिनेशन, सो इसलिए। और ये तो अभी फिर मैं बोल रही हूँ ये मैट्स का सेक्शन है, अभी आगे आपको इनका बेडशीट्स और कंफर्टर वाला सेक्शन दिखाऊंगी। फिटेड बेडशीट आपको याद होगा मैंने दिखाई थी, सो वो सब आपको इनकी शॉप पर मिल जाएगा। और ऑनलाइन ये देते हैं लेकिन अभी बहुत टाइट है उनका शेड्यूल, भैया खुद अपना पूरा मार्केट में घूमते रहते हैं तीनों शॉप्स में अलग अलग जगह पे, तो इसलिए ऑनलाइन वो शायद आपको ना दे पाएँ, इसके लिए रियली सॉरी। आप मार्केट में पहुँचिए, संडे को भी शॉप ओपन है, तो और क्या चाहिए। यहाँ पे देखिए आपको मैं आ, क्या बोलते थे इसे, रनर रनर दिखा रही हूँ। सो, इनके सबकी अलग अलग क्वालिटी है। I I am trying my level best मैं आपको पास से पूरा फर क्वालिटी दिखा पाऊँ। और ये स्पेशली यार सब लेके जाना, चाहे जहाँ पे भी मिलता हो पास पड़ोस से ले लेना, नो इशू। फोर फिफ्टी रुपीज़ का है ये, बिल्कुल जो पानी सोख लेता है आजकल वो चल रहा है ना, ये वो मैट है। और ये स्पेशली था किचन के लिए, तो जैसे सर्दियाँ आ गई हैं, पैर ठंडे हो जाते हैं किचन में कई बार, आप चप्पल उतार के भी या सॉक्स पहन के भी वहाँ पे काम कर सकते हो। ये देखिए बहुत ही हैवी क्वालिटी का, ये बिल्कुल बब्बर शेर वाला फ़र का मैट है, रनर है। और इसमें जितने भी फ़र मैं टच कर रही हूँ ना, सबकी बहुत ही प्रीमियम फील थी, सबकी क्वालिटी बहुत सॉफ्ट है। और प्राइजेस भी मैं एक एक करके यहाँ पे कोट कर रही हूँ। भैया ने बोला है कि आप इसे मशीन में भी <laughs> वॉश कर सकते हो, बट मैं तो बिल्कुल आपको रेकमेंड नहीं करूँगी, या तो आप इसे हैंड वॉश करना या फिर आप इसे ड्राई क्लीन ही करवाना। तो इसमें कलर डिज़ाइन वैरायटी आपको बहुत सारी मिलेगी। आप इस मार्केट में पहुंचने के लिए कुछ मत करना, या तो लाल किला या Chandni Chowk मेट्रो स्टेशन पर एग्जिट करना, रिक्शे वाले को बोलना कि फ़तेहपुरी मस्जिद जाना है, बस फ़तेहपुरी मस्जिद के आगे ही रिक्शे वाले आपको उतार देंगे और वहाँ से आपको लगभग पाँच पाँच सात मिनट वॉक करना होगा। रिक्शे में बैठ के जाओगे ना तो वहाँ थोड़ा जाम लगता है, उससे जल्दी आप पैदल पहुँच जाओगे गणेश मार्केट। तो ये मैंने आपको भैया की शॉप दिखा दी थी मैट्स वाली। अब मैं उनकी तीसरी शॉप पर आ गई हूँ, श्री नारायण वालों की ही। तो सबसे पहले जो मैं यहाँ सेट आपको दिखा रही हूँ ये दीवान का रहेगा, जिसमें कि पाँच आपको कुशन कवर मिल रहे हैं, दो बूस्टर के कवर मिल रहे हैं और एक आपको दीवान की बेडशीट मिलेगी। ठीक है, ऑनलाइन आपको पता ही चीज़ें कितनी ज़्यादा कॉस्टली मिलती हैं। तो वो जयपुरी कॉटन था और ये अलग अलग कॉटन है, थोड़ा खादी कॉटन टाइप है। इसकी मुझे क्वालिटी, डिज़ाइनिंग, जिप वगैरह सारे बहुत अच्छे लगे, प्रिंट भी बहुत ही डिसेंट है। ये समर्स में भी वर्क करेगा, बहुत ऐसा डार्क कलर नहीं है, और विंटर्स में तो करेगा ही। सो प्राइस मैंने इसका कोट कर दिया है, जैसी क्वालिटी होगी उसी तरीके का प्राइस मार्केट में आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ मैं बेडशीट्स। तो ये साइज़ में रहेगी नाइन्टी बाई हंड्रेड, जो कि आपका क्वीन वाला साइज़ रहता है, और प्राइस मैंने कोट कर दिया है। सो आप देख सकते हो टू फिफ्टी रुपीज़ में भी बहुत ही अच्छे अच्छे प्रिंट्स आपको मिलेंगे। हमारे आसपास में ना कभी-कभी वही बोरिंग सा मटेरियल चल रहा होता है, इस मार्केट में आओगे ना तो आपको बहुत कुछ हट के देखने को मिलेगा, वो भी उसी रेंज में। सो अगर आपको कुछ हट के लेना है तो मार्केट में आओ, नहीं तो अगर बेसिक सी नीड है अपने आसपास में ख़रीदारी कर लो, फिर Chandni Chowk में धक्के खाने के लिए मत आना। यहाँ जो मैं दिखा रही हूँ आपको ये सारी आपकी रहेंगी प्योर कॉटन में किंग साइज़ की जो है जयपुरी बेडशीट्स। ठीक है, इसमें साइज़ ऐसा है कि आपको बिल्कुल सोचने की ज़रूरत नहीं है कि भैया छोटा तो नहीं हो जाएगा, धोने के बाद में चढ़ तो नहीं जाएगा, ये आप बेफिक्र होकर ले सकते हो। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे हर तरीके की आपको दिखा रही हूँ, ग्लेस कॉटन भी, फाइन कॉटन भी। ये जो आप कलर्स देख रहे हैं ये सब फाइन कॉटन में है, प्राइस मैंने कोट कर दिया है। अगर आपको यहाँ पे फिटेड बेडशीट चाहिए वो भी मिल जाएगी, आपको पैकेट्स वाली चाहिए गिफ्टिंग के लिए वो भी मिल जाएंगी। ये देखिए फ्लोरल प्रिंट में बहुत ही सुंदर सा है ये, ये ग्लेस कॉटन है किंग साइज़ का। ठीक है, तो कलर्स का ही मतलब सबसे बड़ा रोल है मुझे तो लगता है। पैसे तो आप हर जगह देते हो, बट फाइव फिफ्टी में शायद ही आपको ये प्रिंट कहीं और देखने को मिलेगा, इतना प्यारा। मैं जयपुरी वाला सेट ओपन करवाने वाली थी पर भैया के सारे ही वर्कर्स बहुत बिजी थे तो मैंने फिर ओपन नहीं करवाया। और अभी मैं आपको और अच्छे वाले जयपुरी प्रिंट्स दिखाऊंगी क्योंकि मुझे तो पर्सनली बहुत सुंदर लगते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये आपका सेट रहेगा गिफ्टिंग के पर्पज़ से। सो प्राइस मैंने इसका कोट कर दिया है, प्रिंट्स वगैरह इसमें बहुत ही सारे आपको मिल जाएंगे। और जब भी आप किसी भी शॉप पर जाओ थोड़ी मोड़ी बार्गेनिंग तो देखो हो ही जाती है, कोई ऐसा बिल्कुल फिक्स्ड वाला रूल नहीं है। बाकी अपने बजट को हमेशा ध्यान में लेके चलो। अगर आपने सोचा है कि मेरा गिफ्टिंग के लिए तीन सौ का बजट है तो स्टिक रहो उस पर। ये नहीं कि चार सौ चलो कोई नहीं चार सौ कर लेते हैं, चलो कोई नहीं पाँच सौ कर सकते हैं, ऐसे आपका बजट बिगड़ जाएगा। जस्ट स्टिक रहो अपने डिसीजन पे, अपनी बजट पे कि इतना ही खर्चना है, इतने में ही करना है जो करना है, तभी आप खुश रहोगे। क्योंकि पैसे खर्चने का कोई लिमिट नहीं है, एक लिमिट अपना बजट रखो, चाहे गिफ्टिंग का है या अपने खुद के खर्चे का है, कुछ भी, शादियाँ वादियाँ कुछ भी आप कर रहे हो, पेन पेपर लेके बैठो और अपना बजट बनाओ कि इसके लिए इतना, इसके लिए इतना, इसके लिए इतना, बस, ठीक है। अगले साल भी तो त्यौहार मनाने हैं और भी <laughs> बहुत सारे ओकेजन्स और शादियाँ आएंगी। सो, हम क्या होता है इमोशंस में बह के बहुत ही you know unlimited सा खर्चा कर देते हैं और बाद में पछतावा करते हैं। देखिए कंफर्टर यहाँ पे 450 में भी है, 950 में भी है, 650 में भी है। तो जिसका जैसा बजट है उस हिसाब से ही आपको शॉपिंग करनी है। यहाँ पे पैकेजिंग जो मैंने आपको दिखाई, इसको मैं ओपन करके दिखा रही हूँ, ये फिटेड बेडशीट की है और हाँ क्वालिटी बहुत ही फ़ाइन थी। जब आप कपड़े को देखो ना, एक तो उसको ऐसे गुदगुदी लगा के देखते हैं, टच करते हैं कि फ़ील कैसे आ रही है, सॉफ्टनेस कैसी है, और उसकी ना जो वीविंग होती है कपड़े को एक बार पास से देखा भी करो, बिल्कुल एकदम ना सधी हुई होनी चाहिए, ये नहीं कि बीच बीच में छेद दिख रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो कपड़ा फिर चीप क्वालिटी का होता है। तो यहाँ पे इतने सुंदर सुंदर प्रिंट्स हैं, बस मैं प्रिंट <laughs> निकाल निकाल के आपको दिखा रही हूँ। रेंज तो ऊपर नीचे चल ही रही है। जो मुझे पर्सनली प्रिंट्स थोड़े समझ आ रहे थे, अच्छे लग रहे थे, वो सब मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ। और ये मुझे सबसे सुंदर लगा, मेरा मन कर रहा था इस चादर की मैं कुर्ती <laughs> बनवा लूँ अनारकली, इतना प्यारा सा इसका डिज़ाइन है। सो ये भी किंग साइज़ है, pure cotton, Jaipuri cotton, six twenty rupees में। और इसके पिलो कवर आप देख सकते हो, बहुत ही सुंदर है। सो मे बी नेक्स्ट टाइम, क्योंकि इस टाइम मैंने ग्लेस कॉटन की बेडशीट्स ली हैं, वो मैं आपको दिखाऊंगी कभी और। मुझे ग्लेस कॉटन ही लेना था अभी विंटर्स के पर्पज़ से, तो मैंने ये प्योर कॉटन नहीं लिया। गिफ्टिंग के लिए यहाँ पर आपको देखिए मैं कंफर्टर दिखा रही हूँ। सो ये ऐसा आप ले सकते हो, इसमें डार्क कलर भी है, लाइट कलर भी है, और ये आपका क्विल्टेड में रहेगा पूरा, जो ऐसे छेद छेद दिख रहे हैं ना इसमें, इसे क्विल्टेड कहते हैं। सो ये फोर फिफ्टी का है। और हैवी रेंज देखो पीछे, मैंने आपको बताया बजट ध्यान रखना है। अब यहाँ पे कुछ कस्टमर्स ब्लैंकेट देख रहे थे और वाकई भाई मैंने ये ब्लैंकेट इस रेंज में पहली बार देखा है। मुझे नहीं पता उन आंटियों को क्या समझ आ रहा था, पर ये बहुत बड़ा साइज़ था और काफ़ी थिक था, मतलब रजाई के बराबर का आप इसे ब्लैंकेट मान सकते हो। सामने आप जो देख रहे हो ये सब बेडशीट और कंफर्टर के सेट्स हैं, तो अलग-अलग कलर, अलग-अलग ब्रांड्स, अलग-अलग साइजेस में सब आपको मिल जाएगा। मार्केट आप पहुंचो, लिस्ट बना के निकलो, जिस भी मार्केट में जा रहे हो, ये हो गया, ये हो गया, टिक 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 ऐसे लगाते रहो और ध्यान से अपनी शॉपिंग करो। सो भैया की शॉप का कार्ड आपके साथ मैंने शेयर कर दिया है। इस तरीके का आउटर लुक है, इसमें आप खुद नहीं जा पाओगे, वो भैया ही आपको आ, किसी वर्कर के थ्रू भिजवा देंगे। इनके जिस शॉप से दो दुकान आगे बहुत ही धांसू मुझे कर्टन्स की शॉप मिली, और ये भी भैया की जो शॉप है ना मेरी लिस्ट में ऐड हो गई है। जब भी मैं गणेश बाज़ार जाऊंगी भैया की शॉप ज़रूर कवर करूंगी। यहाँ पे जो कर्टन्स की स्टार्टिंग है एट्टी रुपीज़ से हो जाती है। और देखिए आगे अभी मैं इनकी कर्टन दिखाऊंगी, सबके प्राइस बताऊंगी और दो प्राइजेस लिखूंगी। जो कम वाला प्राइस है वो सात फुट का है और जो ज़्यादा वाला प्राइस है वो नौ फुट का रहेगा, ठीक है। बस हंड्रेड रुपीज़ का फ़र्क इसमें आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए बिल्कुल जैसे होटल्स में लगते हैं ब्लैकआउट कर्टन्स, ये वो है। अगर आप पास से देखोगे तो इसमें भी बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है।
कलर्स बहुत अच्छे हैं, बहुत ही डिसेंट हैं। अगर आप इनसे ऑनलाइन लेना चाहते हो तो ऑनलाइन भी ले सकते हो, कॉन्टैक्ट कर लेना भैया को, ठीक है। इनका जस्ट अभी आके आपको मैं कार्ड दिखाऊंगी। जैसे ही पर्दे ख़त्म हो जाएंगे, पर्दों का ये वीडियो ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद भैया का कार्ड फ्लैश होगा, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। सो यहाँ पे ये देखिए ब्लू कलर का, अ, फिरोज़ी ब्लू जिसे आप कहते हो, सो वो कर्टन मिल रहा है। पास से देख सकते हो आप, इसमें कितना प्यारा डिज़ाइन बना हुआ है। जब इन पे धूप पड़ेगी तो बहुत ही सुंदर चमकेंगे। सो सबके प्राइस एक एक करके मैं फ्लैश कर रही हूँ, इनसे आप ऑनलाइन ले सकते हो। और शॉप पर जाओ तो भी स्क्रीनशॉट ले जाओ कि भैया ये पर्दा इस रेंज में हमने देखा है, ये हमें दिखाओ, और नहीं तो इस रेंज में और कलेक्शन दिखाओ। ये भैया की यहाँ पर शॉप है, संडे को भी ओपन है, दिवाली तक मैं बता रही हूँ। अदरवाइज़ आज़ाद मार्केट और आपका ये CLOTH MARKET, किनारी बाज़ार, ये सब जो मार्केट्स हैं संडे को क्लोज़ रहते हैं, बट जब तक दिवाली है ये सभी आपको सातों दिन खुले मिलेंगे। तो अभी ना एक आपको इसमें शो स्टॉपर वाला पर्दा दिखाती हूँ जो मुझे सबसे अच्छा लगा था। मेरे साथ प्रॉब्लम ये है कि मैं जब व्लॉगिंग करती हूँ तो मैं ज़्यादा शॉपिंग नहीं कर पाती, मेरा हाथ फंस जाता है, मेरा छोटू सा बैग है उसमें ज़्यादा सामान आ नहीं पाता। सो जिस टाइम मैं व्लॉगिंग कर रही होती हूँ, अगर मैं उस टाइम साथ साथ शॉपिंग करने लगूँ तो फिर मैं आगे व्लॉगिंग नहीं कर पाती। तो कई चीज़ें बस मन मार के रहनी पड़ती है या थोड़ा स्क्रीनशॉट लेके रख लेती हूँ कि इस दुकान से कभी ये लेने के लिए आऊँगी। यहाँ पे मैं आपको प्रिंट्स दिखा रही हूँ, ये पूरी जो है ना वीविंग है, इसमें एक फॉयल प्रिंट कुछ भी नहीं है। और ये भैया ने दिखाया, ये थोड़ा सा महंगा रहता है, इसका प्राइस सॉरी डिस्कस ही नहीं हुआ। ये देखिए लग रहा है ना बिल्कुल काजू बर्फ़ी वाला पर्दा। सो ये three eighty four eighty rupees की रेंज में रहेगा। सात फुट तीन सौ अस्सी का है और नौ फुट आपका चार सौ अस्सी का रहेगा। इतना जेन्युइनली रेट कोई नहीं बताता यार, हैट्स ऑफ टू भैया। कलेक्शन भी बहुत अच्छा है भैया का और उनका नेचर भी बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे ये देखिए आपको एक, अ, लेवेंडर शेड का पर्दा दिखा रही हूँ मैं, बहुत ही सुंदर सा। ये फैब्रिक मुझे स्वेट जैसा लग रहा था लेकिन अच्छा है। तो इसमें जो भी ये प्रिंट आप देख रहे हो ना, ये ऐसे उतरता नहीं है। भैया ने बोला कि इसे मशीन वॉश भी कर सकते हैं। और इसमें आपको पता है ना ऊपर छल्ले रहते हैं, तो आप मशीन में डालोगे तो इसके छल्ले उखड़ जाएंगे। तो मैं पता है क्या करती हूँ, उन छल्लों को ना एक हैंकी से बांध देती हूँ सबका, मतलब ऐसे जैसे आप रॉड में डालते हो ना पर्दों को, ऐसे ही मैं सबको इकट्ठा करके छल्लों को, जैसे साड़ी की प्लेट नहीं बनाते, ऐसे सबको इकट्ठा करके उसके मुंह पर पूरी हैंकी बांध देती हूँ टाइट करके, जैसे हम सर पे हैंकी बांधते हैं ना, ऐसे उसको बांध देती हूँ, फिर मशीन में डालती हूँ। तो उसके छल्ले बिल्कुल भी मशीन के कांटेक्ट में नहीं आते और पर्दा भी आराम से धुल के निकलता है। कैसा लगा मेरा आइडिया? <laughs> चलो thanks me later. ये है पर्दा शो स्टॉपर वाला, मुझे इसका ये जो थ्री डी सा वर्क है बहुत प्यारा लगा और इसके कलर्स भी बहुत सुंदर थे। So dark colour, light colour, या आप अगर पार्लर रन करते हो, कैफ़े है, कुछ भी अगर आपका वेंचर है, सो यहाँ से आप परचेज़ कर सकते हो उसकी और भी ज़्यादा खूबसूरती बढ़ाने के लिए, ठीक है। ऑनलाइन ये भैया देते हैं, तो जो भी इनकी शॉप से परचेजिंग करे अपना जेन्युइन फीडबैक भी ज़रूर शेयर करना कि भैया जो मैं वीडियो में, अ, प्राइजेज़ आपको बता रही हूँ वो शॉप पर जाके आपको मिले या नहीं मिले। बस अभी एक सेकेंड रुको, भैया के शॉप का कार्ड आपके सामने फ्लैश होने ही वाला है।
चलो अगर आपको ये लग रहा है कि भैया के बहुत मैंने महंगे पर्दे दिखाए हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा सस्ता कलेक्शन भी हो जाए। ये जो आप देख रहे हैं ये ऑर्गेन्जा में रहेगा वन एट्टी रुपीज़ की रेंज में, जाल पैटर्न बहुत ही सुंदर। और अगेन ये फिरोज़ी कलर का पर्दा है, ऑनलाइन चेक कर सकते हो आप इसकी रेंज क्या रहती है। यहाँ पे सिर्फ वन थर्टी रुपीज़ का आपको सिंगल पर्दा मिल जाएगा, ठीक है। सो इनकी शॉप मैंने आपको बता दी है और सेवन डेज़ ही ओपन रहेगा। कलेक्शन तो बहुत ही सारा है। जाने से पहले यहाँ पर आप बच्चों के लिए भी पर्दे देख सकते हो, उनके फेवरेट कार्टून कैरेक्टर भीम वगैरह जो भी है वो सब आपको यहाँ मिल जाएंगे। तो रामू फर्निशिंग के नाम से भैया की शॉप है, बाकी सब आइटम भी इनके पास रहते हैं, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट लेके शॉप पर पहुँच सकते हैं। अब मैं बाहर खुली आसमान के नीचे खुले बाज़ार में आ गई हूँ। यहाँ पर एक भैया जी ने ना वूलन बेडशीट लगा रखी थी। अब आप इसे कंबल का भी काम ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है बेडशीट बनाना, किंग साइज़ की है। इनके पास में भी कंफर्टर के पैकेट्स में सेट रखे हुए थे। पीछे जो आप ये देख रहे हो ना डार्क हॉट पिंक कलर का, अभी दिखाती हूँ मैं, ये एसी ब्लैंकेट है विथ पिल्लो कवर्स। सो इनके प्राइजेस पे मत जाना, यहाँ पे बार्गेनिंग हो जाएगी, क्योंकि Chandni Chowk में आके भी अगर आपको वही प्राइजेस देने हैं जो आपके पड़ोस में है तो Chandni Chowk आने का क्या फ़ायदा। भैया के प्राइजेस जो भी उन्होंने बताए उसमें वो कम कर लेंगे और आप करवा भी लेना। सामने जो आप बेडशीट्स के पैक्स देख रहे हो ये फिटेड बेडशीट्स हैं और प्राइस मैंने बता दिया है। और अभी भैया के पास में भी प्राइस मैंने आपको फिटेड बेडशीट्स के बताए हैं किंग साइज़ में। सो ये फ़र्क है अगर आप व्लॉग देखो या ना देखो। अब जिन्होंने नहीं देखा होगा उनको लगा फिटेड बेडशीट बारह सौ पचास की है तो ले ली, पर जिन्होंने व्लॉग देखा है उनको आइडिया है कि ये चीज़ कितने की मार्केट में मिल जाती है, कितने की मैं ले सकती हूँ। नेक्स्ट यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया सी आपको मैं रजाई दिखा रही हूँ। ये एक पर्टिकुलर ब्रांड की है, क्योंकि भैया ने उल्टा ब्रांड दिखाया था <laughs> मुझे तो मैं ठीक से पढ़ नहीं पाई, पर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अब देखो इन्होंने जो यहाँ प्राइस बताया है, इसी गली में मैं बस आगे आगे घूम रही थी तो वहाँ पे मुझे रामा ग्रीन कलर में सेम रजाई देखने को मिली। उनसे जब मैंने प्राइस पूछा तो उन्होंने मुझे पंद्रह सौ रुपये बताए। अब समझ गए ना, तो भैया की शॉप पे भी आप बार्गेनिंग कर सकते हो। इस मार्केट में बार्गेनिंग आप ज़रूर करवा लेना, स्पेशली अगर आप ऐसा ओपन पटरी से कुछ भी परचेजिंग करें तो। बाकी रजाई में कोई कमी नहीं है, क्वालिटी बहुत अच्छी है। नीचे इनके पास में ऐसा ब्लैंकेट भी मिल जाएगा, ये भी इन्होंने इसका प्राइस बारह सौ पचास बताया था। इससे पहले अभी मैंने आपको काफ़ी हैवी क्वालिटी का दिखाया है, वाकई वो हैवी था भाई, जो रजाई का काम कर सकता है, तो वो भैया ने साढ़े नौ सौ का मुझे बताया था। तो इसीलिए कह रही हूँ कि मत देखो मेरे व्लॉग, लेकिन जहाँ के जिस यूट्यूबर के देखने उसके देखो, लेकिन थोड़ी सी नॉलेज इन्फॉर्मेशन लेके मार्केट में होता। और हाँ, कभी भी एक ही दुकान से सारी शॉपिंग नहीं करनी कि अच्छा इनके पास पर्दे भी हैं चादर भी हैं, बस यहीं से पूरा दस हज़ार का माल ले लो, ऐसे नहीं करना है। थोड़ा सा पहले मार्केट घूमो, प्राइजेस वगैरह देखो, जानो। अभी आपको मैंने बताया ना वो रजाई यहाँ पे बाईस सौ की है, अगर मैं कस्टमर होती, मैंने वो बाईस सौ की रजाई ले ली होती और आगे जाके वही पंद्रह सौ की चीज़ मिल रही है, तो सोचो मेरे दिल पे क्या गुजरती है ना। तो थोड़ा सा प्राइस कंपेयर करके चलना चाहिए, वो भी ऐसे मार्केट में जहाँ आपको पता है कि दुकानें ही दुकानें हैं, थोड़ा सा भाव खा सकते हो यार। आगे यहाँ पे रैंडमली एक दीदी जी ने स्टॉल लगा रखा था, सिंगल सिंगल कुशन कवर्स हैं ये सारे फिफ्टी रुपीज़ के। इन्होंने फिर वो रनर वगैरह भी रखे हुए थे। ये इनके पास में ब्रांड का तकिया है, नो डाउट क्वालिटी बहुत अच्छी है, थ्री हंड्रेड रुपीज़ के टू ये यहाँ पर मिल रहे थे। ये सब लिमिटेड स्टॉक है और ये एक आप समझ लो स्टॉक क्लियरेंस सेल है बेसिकली इनकी। सो ये ब्रांड अच्छा है, लग्जरी फैब्रिक था इसका, क्वालिटी वाइज भी अच्छा है। सो ये आप ले सकते हो। और जिनको जैसे सर्वाइकल वगैरह की प्रॉब्लम होती है ना, तो उनके लिए भी प्रॉपर यहाँ पे काफ़ी अच्छे उस तरीके के मैट्रेसेस कह लो या पिलो कवर्स वगैरह, सॉरी सर्वाइकल में पिलो कवर क्या करेगा, पिलोज़ मिल जाएंगे। बाहर यहाँ पे ब्लैंकेट्स की सेल लगी हुई थी। ये भैया ने गिनती शुरू की, ढाई सौ, साढ़े तीन सौ, साढ़े चार सौ, साढ़े पाँच सौ, साढ़े छः सौ और लास्ट वाला साढ़े सात सौ। ये सब क्वालिटी वाइज इन्होंने लगाए हुए हैं, जिसका जैसा बजट है ख़रीदारी कर सकता है। और ये सब के सब थे आपके डबल बेड के। नीचे यहाँ पे बेडशीट्स के भी सेट्स वगैरह काफ़ी मैंने आपको दिखा दिए हैं, आपको एक आइडिया तो लग ही गया होगा। यहाँ पे बहुत ही खूबसूरत सा मैंने कुशन कवर देखा, इसका फाइव पीस का सेट आपको मिल जाएगा, सिंगल तो नहीं, फाइव पीस का सेट आपको मिल जाएगा। तो सीक्वेंस वाले आप ले सकते हो, रिवर्सिबल हैं सारे, बहुत ही प्यारे प्यारे कलर्स डिज़ाइंस तो अनलिमिटेड हैं। और ये मार्केट भी बहुत बड़ा है, जो आपको मैंने मार्केट बताया लक्ष्मी बाज़ार। एक मच्छर उड़ रहा है, एक मिनट में मार के आती हूँ। सो लक्ष्मी बाज़ार में ना सूट्स के फैब्रिक वगैरह मैंने देखे हैं ज़्यादातर, और थान वाले कपड़े जो हैं वो लक्ष्मी बाज़ार में थे। वहाँ पे थान से काट के नहीं मिलता, वहाँ प्रॉपर आपको थान ही लेना पड़ता है, पर्दों के कपड़ों का थान, चादरों का, और इस तरीके का कुछ था। अभी मैं आपको एक शॉप दिखा भी दूँगी। सो ये अंकल जी की शॉप मैंने आपको दिखा दिया, अजय ट्रेडिंग कंपनी करके। इनके पास में बच्चों की जो बेडिंग होती है बूस्टर्स के साथ में, वो भी आपको मिल जाएगी। ये सब इनके मैट्स हैं, वही ये लेना ज़रूरी है, जिसके भी घर में नहीं है, सौ डेढ़ सौ में जहाँ पर भी मिल रहा हो ले लेना, क्योंकि बिल्कुल एक बूंद पानी भी इधर से उधर नहीं जाने देता, बहुत अच्छा है। सो भैया की आउटर लुक मैंने आपको दिखा दी है। और ये ना एक बेडशीट मैंने ली थी चोपड़ा हैंडलूम से, ये ग्लेस कॉटन है और मुझे आपको पता है मल्टी कलर कितना पसंद है। ऐसा मुझे पूरी मार्केट में कहीं कुछ नहीं मिला, मुझे ऐसा मल्टी कलर मैपल लीव्स के साथ में बड़ा अच्छा लगा। सो मैंने ये ले ली और ये मुझे जो प्राइस मिला वो मैंने आपको बता ही दिया है। ऐसा मुझे कहीं पे भी कुछ नहीं मिला, मुझे बड़ी एंटीक लगी, सो मैंने ये ले ली। और ये जो मैं आपको शॉप दिखा रही हूँ ये लक्ष्मी बाज़ार में थी। तो मैं जस्ट रैंडमली मार्केट में घूम रही थी, इनका जो ये फैब्रिक है मैं देख के बस इतना मतलब प्यारा लग रहा था, आप देख सकते हो। स्क्रीनशॉट लेके जूम करके देखना एक बार इनके प्रिंट्स। मुझे पहले लगा कि कुछ ये भी ऐसी सोफ़ा कवर वगैरह का होगा, बट इन्होंने बताया ये सूट्स के फैब्रिक होते हैं। तो ये पूरा जो आप थान देख रहे हो बीस मीटर प्लस ही होता है, अंदर बहुत सारे फैब्रिक हैं इनके, जूम करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल ऐसा सब्यसाची वाला फैब्रिक है और इतने प्यारे प्यारे प्रिंट्स थे। तो <laughs> अगर किसी को इतने सारे कपड़े की है ज़रूरत, आप अगर कुछ चलाते हो इस तरीके का, तो आप ज़रूर यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो, राइट। सो इस वीडियो को चलिए मैं यहीं ख़त्म कर रही हूँ। जो शॉप मैंने आपको बताई है ये लक्ष्मी बाज़ार में थी, Ganesh Bazar में नहीं थी। इस ब्लॉग को मैं यहीं ख़त्म कर रही हूँ। I hope crockery Azad market का आपने वीडियो देख लिया है। बहुत जल्दी पूरा दिवाली का शॉपिंग मैं आपको चैनल पे करवाने वाली हूँ, शादी की शॉपिंग भी। So stay tune, God bless.